नमस्कार, New Zet in India के इस खास सेग्मेंट में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ शिवानी पांडे और पिछली दफा जब हमारी आपसे मुलाकात हुई थी, तो NCS Portal के बारे में हमने आपको बताया था कि किस तरीके से आप अपने लिए नौकरी वहाँ पर ढूंड सकते हैं, काफी अच्छे रिव्यूद उसके आये थे, और उसके बाद आज हम कुछ ऐसी खास जानकारी आपक इस तरह के ना जाने कितने काम हैं जिसके लिए अलग-अलग दफ्तरों के चकर लगाने ही पड़ते हैं, और अगर आप ऐसी जगह रहते हैं जहां से सरकारी दफ्तर दूर हो, तो समझे कि एक काम के लिए आप पूरा दिन लगा देंगे, लेकिन फिर भी गारेंटी नहीं क कि आपका काम पूरा हो जाएगा, और इसी वज़ा से आम लोगों को कमिशन एजेंट के पास जाना होता है, और अपना काम करवाने वाले के लिए कमिशन भी उसको देना होता है, अब इसमें भी कई बार फ्रॉड होने का भी खत्रा होता है, तो सवाल यही कि इसका से आए हैं, उससे कैसे चुटकियों में आप उसको आसानी से सॉल्व कर जाएंगे, आज मैं आपको एक ऐसी सरकारी वेबसाइट के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसके जरीए आप आसानी से तेरा हजार से भी जादा काम घर बैठे निप्टा सकते हैं, जी हाँ, सुन इस पोर्टल पर डिजिटल पब्लिक गुड्स जैसे आधार, युनिफाइट पेमेंट इंटरफेस, यूपी आई और सरकारी ई-कॉमर्स पोर्टल, ओपन नेटवर्क, फॉर डिजिटल कॉमर्स, ओन डीसी जैसे सभी सरकारी सुविधाय मिलेंगी, मतलब एक जगा पर सभ सभी डिजिटल सुविधाय मिल जाएंगी, और इससे आम यूजर्स को बहुत आसानी भी हो जाएगी, यूजर्स को डिजिटल सर्विस के लिए अलग-अलग आप और पोर्टल पर नहीं जाना होगा, अब मैं आपको डेमो भी आपर करके दिखाती हूँ और अगर आप इस पोर्टल पर जाएंगे तो दाई तरफ आपको सर्वसिस की पूरी लिस्ट यहाँ पर मिलेगे और इसमें एक सर्च बार में भी जिसमें आपको सभी जानकारिया हासल होगी, बस वो आपको यहाँ पर लिखना है, टाइप करना है, जिस चीज को आप सर्च कर रहे हैं और य यहाँ पर बहुत सारे options आपके पास, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो services related to education and learning, health and wellness, electricity, water and local services, money and taxes, jobs, justice, law, grievances, travel and tourism, business, births, deaths, marriages and child care, pension benefits, इस सारी categories हैं, यानि आपको तरह तरह की पोर्टल पर आप जाने की जरुवत नहीं है, एक ही पोर्टल है, वो है national services portal, यहाँ पर आए जाएंगे और आसानी से आपको तमाम जो services हैं, वो यहाँ पर मिल जाएंगे और इस portal पर, इस portal का मकसद बस इतना सहाप, यह समझे, क्योंकि अलग-अलग जिसे electricity के लिए आपको किसी और portal पर जाना पड़ता है, पानी से जुड़ी कोई समस्या है, तो किसी और portal पर आपको कहीं इधर उधर तांकने जांकने की जरुवत नहीं है, या ज्यादा मेहनत या ज्यादा समय बरबाद करने की जरुवत नहीं है, इस portal पर आईए, जो कि national government service portal है, यहाँ पर आपको तमाम links, आपकी हर समस्या से जुड़े हुए, बहुत आसानी से आपको मिल जाएंगे, और हिंदी और इंग्लिश करने का, तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ आप से permission मांगेगा, कि इसको हम इंग्लिश में क्या convert कर सकते हैं, और जब आप उसको OK कर देंगे, तो पूरा जो पेज है आपका, वो इंग्लिश में convert हो जाएगा, तो इंग्लिश जो की ministry of finance से जुड़ी हुई यहाँ पर मौझूद है, 96 services जो की ministry of petroleum and natural gas से जुड़ी हुई है, 81 services जो ministry of health and welfare से जुड़ी हुई है, और 70 services ऐसी हैं जो ministry of personal public grievances से जुड़ी है, इसके अलावा भी बहुत सारी आपको यहाँ पर तरह तरह की services मिल जाएंगे, जैसे जैसे आप scroll button करते जाएंगे, आपको तमाम यह services यहाँ पर मलती जाएंगे, आप आसानी से जाकर इनको सर्च कर सकते हैं, अब जो main focus में जो रहती हैं, वो है apply for प्रधानमंत्री भारती, जन अशुदी केंद्र, apply for new ujvila, 2.0 connection, enroll to avail benefits from प्रधानमंत्री, श्रम, योगी, मंधन योजना, तो यह तमाम ऐसी योजना हैं, जिनके बारे में आप यहाँ पर जान सकते हैं, समझ सकते हैं, और अगर आप register करना चाहते हैं, इस योजना का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आपको केवल इनको click कर देना है, और यह click आपको ले जाएगा एक link पर, और वो उसी service है, उसी का व होता है, देखे, सबसे जादा जो search किया गई हुई चीजे हैं, जैसे link आधार card with pancard, आकसर लोग यही search करते हैं, अधार card को pancard से कैसे जोड़ें, और check online your आधार card details, उनको कैसे जाने, क्योंकि कई लोग कई बार upgrade कराते हैं, तो वो details को कैसे जाना है, क्या अप्रेट हुई ह हैं, या फिर नहीं हुई है, आधार card कैसे निकालें, PM किसान सम्मान निधी, voter information and services, check आधार, pan, card link status, check आधार, card status online, तो यह ऐसे चीजे हैं, जो लोगों ने यहाँ पर search की हुई हैं, और अगर आप भी ऐसे व्यक्ति हैं, जिनको आधार card की बार में कुछ जाना है, तो यहा को यहाँ पर टाइप करना है, birth certificate, यह आपने टाइप के birth certificate, फिर search का button आपने या पर दबा दिया, अब यह search results आ गए हैं, आप देखिए, यहाँ पर हर अलग-अलग state का, Punjab का, मिजुरम का, यह इनकी sites खुल चुकी हैं, और आप जिस भी राज्य से बिलॉंग करते हैं, उस आपको उसी राज्य की साइट चाहिए होगी, तो यहाँ पर जाकर आप search कर सकते हैं, अगर इस पहले पेज में आपका जो लिंक है वो नहीं है, तो दूसरे पेज में भी जाकर आप search कर सकते हैं, अपने राज्य का जो पोटल होगा, वो आपके सामने या पर आसानी से, वो जाने से खरादेगा, कैसी लगी आपको जानकारी और इसके अलावा आप अपने अनुभाव हैं, वो भी साजा हमारे साथ कर सकते हैं, कई ऐसे यूजर्स होगे जो इस पोटल पर जाकर अपनी सेवाएं ले चुके होगे, तो अपना अनुभाव साजा कर सकते हैं, इसके अ अगर आपको जानकारी है तो कमेंट सेक्शन के जरीए हम तक जरूर पहुंचाएं